मंच पर रखी गई दो खाली कुर्सी और राची की धर्पी से विबक्ष की उल्गुलान हूंका उनकी सोच को कहां कैद करोगे मोदी जी यह दो कुर्सियां खाली पड़िए यह दो कुर्सियां खाली पड़िए मीडिया वालों को मैं कहता हूं क्लोज अब लेके रख लेना यह खाली कुर्सियां ही बीजेपी की सभी कुर्सियां खाली करवाएंगी देख लेना भगवंत मान बोले, तेजस्वी बोले, कल्पना सोडें, सुनीता केजदिवाल ने आवाज बुलंद की और नारा दिया अब की बार वी जेपी की हाथ उल्गुलाँ का मतलब ही है, अब और नहीं चलेगी ठगों की सरकार, लोगतंत्व लुटने नहीं देंगे, संविधान खत्म नहीं होने देंगे, देश तूटने नहीं देंगे, मेरे साथ आप लुक्जोर से बोले, इंकलाब जिनदाबाद। उल्गुलान मतलब क्रांती जहाटखन की राजधानी राची में हुई इंडिया गठबंधन की उल्गुलान रैली का मकसद भी यही है मसलब विपक्ष के निताओं पर हो रही कागवाई को लेकर जनता के बीच ये संदेश देना के केंदर की बीजेपी सरकार घलत तरीके से सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है दूसरा पूरे देश में इंडिया गठबंधन के पक्ष में माहौल तयार करना जिस पर सबात होकर बीजेपी को तीसरी बार सत्ता के दर्वाजे तक पहुँचने से गोका जा सके रांची की उल्गुलान रैली में शामिल हुए तमाम नेताओं का साधा जोड इन ही दो मुद्नों पर रहा छे माई में मुझे नरंदर मोधी ने जेल में रखा पूरी पाथी को पकल पकल के जेल में डाल रहे है जार घंड के सबसे लोग प्रिया लेता भाई हेमन सुरें को तुमने जेल में डाल दिया मोधी जी तुम जेल से डरा रहा है भगवान विरसा मुंदा के अन्वाईयों को अपने अधिकारों की लाई लड़ने वाले लोगों को जेल से डराने की कोसिस मत करना मुद्दा है पढ़ाई दवाई कमाई सचाई सुनवाई और कारवाई वाली सरकार देने के लिए जो ताना शाही जो पूरे देश में चल रही है इसको उखार के पेकने का काम करेंगे भाई हेमन सोरेन जी के लिए आज कुर्शिया खाली है आप जनता है आप मालिक है आपको न्याय दिलाना है आपको न्याय करना है यही गुजारिश हम आप लोगों से करने आए सुनीता केजरिवाल ने अर्विन केजरिवाल की डाइट का मुद्दा उठाया तो कल्पना सोरेन ने हेमन सोरेन की चिठ्थी पहण कर सुनाई फेदारोप लगाया कि गिरफतारी की साज़िश बीजेपी के इशारे पर की गई सुगर की मरीज हैं 12 साल से इंसुलिन ले रहे हैं 50 यूनिट हरोज लेते हैं लेकिन जेल में इंसुलिन मिंग देंगे मारना चाहते हैं ये लोग दिल्ली के मुख्यमंत्री को ये लोग अर्विन केजिवाल जी की सोच को समझ ही नहीं सकते कि विगत चार सालों से विपक्ष मेरे विरोच शर्यंत रच रच कर आखिरकार एक देबुनियाद आरोप के में मुझे कई धाई महिनों से बिरसा जेल में बंद करके रखा है और इसी प्रकार हमारे महागडबंदन दलके आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अर्विन्द केजिवाल जी को भी उनके सहीयोगियों के साथ दिल्ली के तिहार जेल में डाल रखा है साथियों ये आजादी के बाद पहली बार है जब किसी पार्टी के शेश नेता एवं मुख्यमंत्रियों को सून योजित तरीके से बेबुनियाद आरोपो पर जेलों में डाला जा रहा है उल्गुलान रैली के मंच पर मौजूद हर एक नेता ने बीजेपी सरकार पर पानी बीपी कर हमला बोला हालांके राची में हुई इंडिया गठबंधन की उल्गुलान रैली में कॉंग्रेस का कोई बड़ा नेता शामिल नहीं गुआ जबके जारखन में कॉंग्रेस के समर्थन से ही जेमेम की सरकार चल रही है महराष्ट में इंडिया गठबंधन के सहयोगी उद्धव ठाकरे और शरत पवार भी नाची नहीं पहुँचे शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट से प्रियंका चतुरवेदी ने शिर्कत की जिस पर ग्रिह मंत्री आमिट शाह ने बड़ा हमला किया तावा है कि भले ही राची में इंडिया गठबंधन के कई दल और नेता एक मंच पर दिखे लेकिन इंडिया की जनता विपक्षी गठबंधन के साथ नहीं है यहां मौलाना साब और कॉंग्रेस आमने सामने हैं वहां कॉंग्रेस, कॉंविनिस्ट और ट्रियम्सी आमने सामने हैं केरल में कॉंग्रेस और कॉंविनिस्ट आमने सामने हैं चस्विर्य दिखा कर क्या होता है सब एक दूसरे के खिलाप लड़ रहे हैं राची में हुई उल्गुलान रेली इंडिया गठबंधन का चौथा बड़ा सियासी कारिक्रम थे इससे पहले मुंबई, पटना और डिल्ली में महा गठबंधन की साजहा रेली हो चुकी है लेकिन उल्गुलान रेली से कौंग्रेस के वरिष्ट नेताओं की दूरी ने विपक्षी एकता पर सवाल खरे कर दिये हैं इधर अखिलेश यादों ने उल्गुलान रेली से बड़ा दावा किया इन बैटे हैं या किसान भाई गाउं से शल करके आए हैं यह जानते होंगे जब से बादि दिन तब पाड़ी की सरकार आई है इनकी हालत और खराब हो गई है जहारखन आदिवासी बहुल राज्य है जहारखन की कई सीतों पर आदिवासी वोट निरनायक है इसके अलावा इन्डिया गटबंधन को उम्मीद है कि उल्गुलान रैली, ओडिशा, छक्तिजगर और नौर्थिस्ट की आदिवासी बहुल सीतों पर दिख सकता है दूसरा माना जा रहा है कि इन्डिया गटबंधन के नेता अर्विन केजरिवाल और हेमन सोरेन के गिरफतारी को मुद्दा इसलिए भी बना रहे हैं जिससे चुनाओं में सहानु भूती की लहर पैदा की जा सके कल्पना सोरे, सुनीता के जरिवाल, संजै सिंग, टेजस्वी यातों, अखिलेश यातों और पारुक अब्दुल्ला सरीखे नेता उल्गुलान रैली के मंच से बीजेपी को घेर रहे थे मंच पर खाली रखी गई दो कुर्षियां दिखा कर माहौल बना रहे थे उसी बाद उल्गुलान रैली में पहुंचे, इंडिया गटबंधन के कारेकरता और समर्था आपस में लड़ रहे थे, माहौल हंगामे दार था बताया जा रहा है के रैली में खीश्टां के रस्वी यादाव की आर्जेदी और कॉंग्रिस कारेकरताओं के बीच हुए उल्गुलान रैली में इंडिया गटबंधन में शामिल कारेकरताओं के बीच मतले साफ नज़र आया है खबर है कि आर्जेदी और कॉंग्रिस कारेकरताओं के बीच ये तना तर्य जहारखन की चत्रा सीट पर टिकट मढ़वारे को लेकर शुरू हुई जहारखन की चत्रा सीट से कॉंग्रिस ने कियें त्रिपाठी को मीदवार बनाया है जिसका अर्जेडी कारेकरता विरोध कर रहे हैं और विरोध की यही तस्वीर उल्गुलान रैली में भी नज़र आई अलांके मंच से टेजस्वी यादों ने बोलना शुरू किया तो उन्हों ने गटबंधन के कारेकरताओं को साथ मिलकर बीजेडी को हराने का संदेश दिया उधर वैली में हंगामे की तस्वीर आने के बाब बीजेडी इंडिया गटबंधन पर चुबने वाला बात कर रही है राच्छी में इंडिया गटबंधन के पब्लिक मीटिंग में कॉंग्रेस में आरजेदी में कुर्षियां चली हैं जगड़े हुए हैं पिटाई हुई हैं लोग घायल हुए हैं तो हमनों तो कहते थी कि स्वास का गटबंधन है चुनाव आगे बढ़ेगा गुसे चलेंगे अब कुर्षियां चल रही हैं लोग घायल हो रहे हैं तो इनमें क्या एकता है यह देश देख रहा है यह जब आपस में एक नहीं रह सकते हैं देश को क्या एक करेंगे यह स्पष्ट बीजेपी का संदेश बिलकुल साफ है कि इंडिया गटबंधन में कुछ भी ठीक नहीं दावा है कि चुनाओ बाद इंडिया गटबंधन के नेताओं का मत्वेद खुल कर सामने आ जाएगा यह बात और है कि विपक्षी गटबंधन की गारी को धक्का लगा रहे दलों को उम्मीद है कि जनता का समर्थन उनके साथ है एक विश्वास अखिलेश या दौकादी है कि लोग तंत्र में आवाज बोट में बदलने जा ली है और इस बार भारती जनता पार्टी का नकेबल जार्खन बिहार यूपी के लोगों ने मन मना लिया है कि हमें सम्विधान की एक इनकी गारंटी नहीं चीह है जो जुबले की तरह है बीजेपी की घारंटी घंटी है जिस तरह इनों ने करोना और तमाम बार ताली थाली वजवाई उसी तरह इनकी घंटी घंटी है उत्तर पदेश में अखिलेश यादव की समाजवादी पाजी इंडिया गठबंधन की बरी सहयोगी है दिल्ली में आम आद्मिपाजी, बिहार में आरजेदी और जहरखन में जे-म-म इंडिया गठबंधन के साथ है उल्गुलांग रैली में इन सभी दलों के नेताओं ने एक साथ जीत की हुंकार परिए चार सापर का फिल्म दिखा रहे हैं, चुना हुआ फ़र्स फेस का पहले दिनी महोदी जी का चार साव वाला फिल्म देश की जनता ने सूपर फ्लॉप बना दिया अब सवाल है कि क्या तमाम मतभेदों के बाद विपक्षी गठबंधन लोग सभा चुनाओं में देहतर प्रदर्शन कर पाएगा विपक्ष जम्मू कश्मीर से केरल तक बीजेपी के लिए चुनाओती खड़ी कर पाएगा क्योंकि इंडिया गठबंधन में शामिल अलग-अलग पाएटियों के नेता भले ही एक साथ मंच शेयर कर रहे हैं एक दूसरे का समर्थन और जीत का दावा कर रहे हैं लेकिन जमीन पर मतभे बने हुए है